RBI ने UPI इंटरऑपरेबल कैश डिपॉजिट को स्टार्ट किया है। मतलब इसका ये है कि अगर आपको अब ATM में Cash डिपॉजिट करना है तो आप upi के माध्यम से कर पाएंगे, डेबिट कार्ड की ज़रूरत नहीं रहेगी। क्या है ये न्यूज़, कैसे ये काम करेगी सुविधा, सब कुछ हम डिटेल में समझेंगे और इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा financial inclusion पे, सब कुछ हम समझते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इस तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये सारी बात पता कहाँ से चली। तो ये सारी बात पता चली RBI के डिप्टी गवर्नर हैं टी रविशंकर, इन्होंने बताया Global Fintech Fest जो 2024 का, जो कि मुंबई में हो रहा है, इनकी फ़ोटो आप देख सकते हैं। तो इसमें इन्होंने इस बात को बताया कि RBI अब अनवील कर रहा है, मतलब अब इसने स्टार्ट किया है UPI powered ATM cash deposit feature known as UPI interoperable cash deposit, UPI ICD short form इसका ये होगा। तो इसका मतलब ये है कि किसी व्यक्ति के पास अगर UPI लिंक्ड अकाउंट है तो वो आसानी से पैसा डिपॉजिट कर सकता है ATM में, उसको कार्ड ले जाने की जरूरत नहीं है, वो अपने UPI आईडी से ही कर पाएगा अपने अकाउंट को एक्सेस या उसमें पैसा डिपॉजिट। तो इसमें यह समझना है कि क्या वो अपने ही अकाउंट में सिर्फ कर सकता है पैसा या किसी और के अकाउंट में भी पैसा भेज सकता है या जमा कर सकता है, तो ये भी हम समझते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ये UPI ICD आखिर है क्या। तो ये तो आपको समझ में आ ही गया कि इसमें फिजिकल कार्ड की ज़रूरत है नहीं। और इसमें एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो एटीएम्स होंगे जहाँ पे डिपॉजिट किया जाएगा कैश, देखिए ATM का जब भी नाम हम सुनते हैं तो हमें ये समझ में आता है कि ATM से पैसा निकलता है, लेकिन अब आपको धीरे-धीरे ये भी पता चल रहा होगा कि ATM में ही एक और मशीन होती है जिसमें आप पैसा डिपॉजिट भी कर सकते हैं। जो पैसा आपके पास कैश में है वो उस ATM में ले जा करके आप लगाएंगे, ATM काउंट करेगा, फिर आपको काउंट करके सामने बताता है 100 की इतनी नोट, 200 की इतनी नोट, 500 की इतनी नोट, और फिर आपको जब लगेगा कि हाँ सही है काउंट, आप क्लिक करेंगे, पैसा जमा हो करके आपके अकाउंट में वो आ जाता है। तो इस तरह काम करती है डिपॉजिट कैश मशीन। तो इसी को अब upi से लिंक किया गया है। अब upi से लिंक होने के बाद क्या होगा कि जो बैंक्स के एटीएम्स हैं, जैसे एसबीआई का ATM, पीएनबी या आईसीआई, जो बैंक्स के ATM हैं, उसके अलावा जो वाइट लेवल एटीएम्स हैं जैसे हिताची वगैरह के होते हैं या फिर टाटा वगैरह के हैं, तो ऐसे जो वाइट लेवल ATM जो बैंक से नहीं जुड़े हुए, जिनके अपने ATM होते हैं, तो वो दोनों ही इस तरह की जो ATM या कह सकते हैं upi लिंक्ड जो स्कीम है ICD की, उसका यूज कर पाएंगे। मतलब दोनों तरह के ATM में सुविधा उपलब्ध होगी, ऐसा नहीं केवल बैंक वाले में ही होगा। तो इसमें है क्या कि जो कस्टमर हैं वो अपने किस कितने मतलब तरीके से पैसा उसमें जमा कर पाएंगे इस तरह के ATM में या इस तरह की फैसिलिटी के साथ, UPI लिंक्ड मोबाइल नंबर के साथ कि आपसे मोबाइल नंबर पूछेगा, आप अपना मोबाइल नंबर उसमें डालेंगे, किस अकाउंट में जमा करना है। जब मोबाइल नंबर डालेंगे तो upi जो अकाउंट लिंक्ड होगा उससे लिख करके आ जाएगा, मिला लीजिए, सही है, जमा कर दीजिए। वर्चुअल पेमेंट एड्रेस, जैसे सबका अलग-अलग वर्चुअल पेमेंट एड्रेस होता है ना, जैसे आपका mobile number at the rate okay I C I C I ऐसे करके, तो उससे भी डाल सकते हैं। या फिर आपको अगर आपके अकाउंट का आईएफएससी पता है तो आईएफएससी वगैरह डाल करके, अकाउंट और आईएफएससी नंबर डाल करके उससे भी आप डिपॉजिट कर पाएंगे। तो यहाँ पे जो मैंने आपको कहा था कि क्या केवल आप अपने ही अकाउंट में पैसा जमा कर पाएंगे, नहीं, आप अपने अकाउंट में तो पैसा जमा ही कर पाएंगे, साथ ही साथ किसी और के भी अकाउंट में पैसा जमा कर पाएंगे। लेट से कि आप कहीं बाहर रहते हैं, काम करते हैं और आपको पैसा भेजना है अपने घर, तो आप या तो डायरेक्ट पैसा भेज दीजिए, या तो आपके पास अगर मान लीजिए Cash जमा है तो आप अपने बैंक में जमा करें फिर ट्रांसफ़र करें। इसके बजाय आप सीधे ऐसे ATM में जाइए जहाँ पे ये upi वाली सुविधा है, वहाँ से आप डायरेक्ट जो आपके घर में माँ बाप भाई बहन जिसका अकाउंट आपको डालना है पैसा, उसी के अकाउंट में डायरेक्ट पैसा आप सबमिट कर सकते हैं, जमा कर सकते हैं, डिपॉजिट कर सकते हैं। उसमें डालेंगे, upi नंबर सेलेक्ट करेंगे कि उसी वाले में जाएगा अकाउंट में और डायरेक्ट पैसा उस व्यक्ति के अकाउंट में जा सकता है। मतलब अपने अकाउंट में तो जमा ही कर सकते हैं, दूसरे के अकाउंट में भी जमा कर सकते हैं UPI ICD के द्वारा। तो ये जो ATM होंगे ये कैश रिसाइकलर मशीन की तरह काम करते हैं, इनको कैश रिसाइकलर मशीन कहा जाता है। मतलब इस तरह के ATM में आप पैसा डिपॉजिट भी कर सकते हैं और विड्रॉल भी कर सकते हैं। मतलब ऐसा नहीं कि एक अलग से मशीन है, जैसा मैंने आपको पहले बताया था कि पहले ऐसा होता है कि एक अलग से मशीन है, यही मशीन होगी जिससे आप पैसा डिपॉजिट भी कर सकते हैं और उससे आप पैसा निकाल भी सकते हैं। तो upi के माध्यम से कार्डलेस जो विड्रॉल है वो तो बहुत पहले से शुरू है, आप सबको पता होगा कि आप बिना क्रेडिट कार्ड या बिना डेबिट कार्ड या बिना ATM कार्ड के भी आप पैसा निकाल सकते हैं किसी भी ATM से जा कर के upi लिंक वगैरह आपके पास रहे, या फिर बैंकों की अपनी अपनी एप्लीकेशंस भी हैं उसके माध्यम से आप निकाल सकते हैं। लेकिन डिपॉजिट और विड्रॉल की अब एक ही मशीन ऐसी होगी UPI ICD वाली। अगर मैं इसमें बात करूं कि ये काम कैसे करेगा, प्रोसेस क्या होगा इसका, तो स्टेप बाय स्टेप ऐसा है कि सबसे पहले तो आपको कैश डिपॉजिट मशीन ढूंढनी है, जिसको शॉर्ट में सीडीएम हम कह रहे हैं, ये वाली UPI ICD वाली। और इसमें आप जब जाएंगे तो वहाँ पे स्क्रीन पे आपको कैश UPI cash deposit को सेलेक्ट करना होगा इंस्टेड ऑफ डेबिट कार्ड की। जैसे डेबिट कार्ड लगाते हैं उसकी जगह आप स्क्रीन से सेलेक्ट कर लीजिए कि हमको upi से कैश डिपॉजिट करना है। फिर आपके सामने क्यूआर कोड आ जाएगा सीडीएम स्क्रीन पे, उस क्यूआर कोड को आपको अपने स्मार्टफोन से स्कैन करना होगा, जो भी आपके पास upi ऐप है। फिर जो सीडीएम होगी वो आपसे आप मतलब फिर डिपॉजिट करने को कहेगी अमाउंट, फिर आप वेरीफाई करेंगे, जैसा मैंने आपको पहले बताया कि 100 कितनी नोट, 500 कितनी नोट, जैसा भी है सिनेरियो, आप वेरीफाई कर लीजिए कि हाँ सही काउंट हुआ है, फिर आप उसको सबमिट कर दीजिए। फिर आपसे कहेगा कि आप अपना डिज़ायर्ड बैंक अकाउंट जो है वो सेलेक्ट करिए upi लिंक, जिसमें आपको पैसा भेजना है या जहाँ पे पैसा सबमिट करना है। फिर वो आप सेलेक्ट करेंगे, उसके मैंने वेरियस मेथड बताए, आप I F S C account number I F S C से कर सकते हैं, या फिर आपके पास जो यू वी पी ए है तो उससे कर सकते हैं, upi लिंक्ड है मोबाइल नंबर तो उससे भी कर सकते हैं। फिर जब अकाउंट नंबर आ जाएगा आपको वो डिटेल दिख जाएगी, ऑथराइज कर दीजिए, अपना upi पिन डालिए, पैसा सबमिट हो जाएगा। पैसा सबमिट होने के बाद जो सीडीएम होगी, लिखा है might provide a confirmation slip after successful cash deposit, जिससे आपको पता रहे कि कैश डिपॉजिट हमने कहाँ से किया था, कितना किया था। तो ऐसा ये पूरा प्रोसेस होने वाला है। तो जैसे दिखने में तो ऐसा लग रहा है ना कि बहुत सारे प्रोसेस हैं, लेकिन ये करने में तो ऐसा ही होगा कि आप जैसे ATM से पैसा निकालते हैं वैसे ही कुछ जमा करने का भी प्रोसेस है। बस ये पूरा प्रोसेस अब upi के द्वारा लिंक्ड है, तो आपको फिजिकल कार्ड लेकर के जाने की झंझट नहीं है या फिर ज़रूरत भी नहीं है। upi ऐप से ही आपके काम चल जाएगा। अगर हम बात करें कि यहाँ पे इंटरऑपरेबिलिटी का मतलब क्या है, जो UPI ICD में हम पढ़ रहे हैं ना upi इंटरऑपरेबिलिटी, तो उसका मतलब क्या है? तो इंटरऑपरेबिलिटी का मतलब ये होता है कि ये जो कैश डिपॉजिट मशीन होगी, UPI ICD से ये जो लिंक्ड मशीन होगी, ये ऐसा नहीं है कि मान लीजिए एसबीआई के आप सीडीएम में गए हैं तो एसबीआई वाले कहेंगे हमारे वाले में ही पैसा डिपॉजिट कर सकते हो, या तो आपको किसी और के अकाउंट में भी डिपॉजिट करना है तो उसका भी एसबीआई का ही होना चाहिए, ऐसा नहीं है। वो किसी भी अकाउंट में आप पैसा डिपॉजिट करें, आपका पीएनबी का अकाउंट है, एसबीआई में आप गए हैं, वहाँ पे सीडीएम मिला है, तो आप एसबीआई वाले ATM में जाइए, पैसा डिपॉजिट करेंगे, आपका पैसा आपके पीएनबी वाले में ही डिपॉजिट होगा। तो ये होता है मतलब इंटरऑपरेबिलिटी का। इसीलिए तो जो वाइट लेबल एटीएम्स हैं वो भी ऐसे ही काम करेंगे। वाइट लेबल ATM जो होंगे, आप किसी भी अकाउंट में आपका जो upi लिंक्ड है उसमें आप पैसा जमा कर पाएंगे। यहाँ पे सारी बात मैं बार बार इसलिए आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे upi लिंक्ड अकाउंट का होना ज़रूरी है। जो अकाउंट upi से लिंक ही नहीं है, बहुत सारे अकाउंट ऐसे हो सकते हैं कि आपने upi से लिंक ही नहीं किया तो उसमें नहीं हो सकता ये, है ना। अगर आपके पास upi लिंक्ड अकाउंट नहीं तो फिर वो आपको अकाउंट नंबर आईएफएससी वगैरह देना पड़ेगा जिसमें पैसा डिपॉजिट करना है। तो ऐसे ये काम करेगा। फिर यहाँ पे जो कस्टमर्स हैं उनको अब ऐसा रिस्ट्रिक्टेड नहीं है कि उनको अगर कैश डिपॉजिट करना है तो वहाँ पे आपको ये देखना होगा कि भाई उसी बैंक का है कि नहीं है, वो सारी चीज़ें आपको झंझट करने की ज़रूरत नहीं है कि भाई एसबीआई में मेरा अकाउंट है तो मुझे एसबीआई का ही सीडीएम ढूंढना पड़ेगा, ये नहीं होगा। और इसकी वजह से होगा क्या कि इंटरऑपरेबिलिटी होने की वजह से जो कन्वीनियंस है वो बढ़ जाएगी कि आपके आसपास जो भी बैंक अकाउंट है, जो भी ATM ऐसा हो सीडीएम वाला या UPI ICD वाला, वहाँ पे जा कर के आप आसानी से अपना ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। अब चूंकि ये कैश रिसाइकलर मशीन होगी, पैसा डिपॉजिट भी कर सकते हैं, जमा भी कर सकते हैं। तो अकाउंट से झंझट नहीं है कि जिस बैंक का ATM है उसी का अकाउंट होना ज़रूरी नहीं, सिंपल सी बात यह है। अब ये अगर हम बात करें कि ये हमारे फाइनेंशियल इकोसिस्टम को कैसे इम्प्रूव करेगी या फिर हमारा जो financial inclusion है उसमें कैसे इम्प्रूवमेंट लाएगी, तो एक सिंपल सी बात है कि इस तरह की ये जो UPI ICD है, upi तो प्रोडक्ट NPCI का है, तो RBI और NPCI ने मिल करके स्ट्रेटजी के तहत इसको लाया ताकि जो भारत की Economy है या फिर या कह सकते हैं फाइनेंशियल Economy या फिर फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर है, उसको डिजिटाइज किया जा सके, मॉडर्नाइज किया जा सके। इस तरह की फैसिलिटीज़ जो भारत में मिल रही हैं, आप बहुत सारे बाहर के देशों में भी जाएंगे ना तो वहाँ पर भी इस तरह की इस तरह की फैसिलिटीज़ मिलना मुश्किल है। बहुत सारे बाहर के भी देश, यूरोप के भी आते हैं, वो चौंक जाते हैं, अच्छा इतने आसानी से पेमेंट हो जा रही है और अब इस तरह से तो आप बहुत आसानी से पैसा जमा भी कर सकते हैं। तो ये बहुत अच्छी बात है। दूसरा कि जो Cash डिपॉजिट है अब ज़्यादा एक्सेसिबल हो जाएगा। पहले क्या है, Cash डिपॉजिट करने के लिए आपको या तो पहले क्या है कि आपको एक जो ATM में मशीन रहती है ना Cash डिपॉजिट करने की, वो केवल उस बैंक से स्पेसिफिक रहती थी कि अगर वो एसबीआई की मशीन है तो उसमें एसबीआई का जो अकाउंट होल्डर है वही पैसा जमा करेगा। लेकिन इसमें क्या है कि आप किसी भी अकाउंट होल्डर, बैंक के अकाउंट होल्डर हैं, आप जमा कर सकते हैं। ATM से कोई लेना देना नहीं कि एसबीआई का है तो एसबीआई वाला ही जमा करेगा, ऐसा नहीं। दूसरी बात, Cash डिपॉजिट करने के लिए आपको पहले बैंक की ब्रांच में जाना पड़ता था, लाइन लगाना पड़ता था, तब पैसा जमा होता था। अब वो भी झंझट नहीं रहेगी, आप चाहें तो यहाँ से आसानी से पैसा जमा कर सकते हैं। शुरुआत में थोड़ा हिचक होगी, डर लगेगा, जैसे सब चीज़ों में लगता है, धीरे धीरे करके लोग अभ्यस्त हो जाएंगे। तो ये बताया जा रहा है कि जो Cash डिपॉजिट है ज़्यादा एक्सेसिबल होगा, मतलब लोगों को ये नहीं सोचना यार अभी दो घंटे लाइन में लगना पड़ेगा, ऐसा नहीं होगा। तो रूरल एरिया है, सेमी अर्बन एरिया है, बहुत आसानी से वहाँ पर भी इसको एक्सेस किया जाएगा। और UPI ICD से यही कहा जा रहा है कि इससे जो financial inclusion है वो बढ़ेगा कि भाई अब Cash डिपॉजिट करने के लिए भी मान लीजिए कि आपके घर से जो ब्रांच है वो दस किलोमीटर दूर है, लेकिन ATM जो है वो एक किलोमीटर ही दूर है, सीडीएम वाला, ये UPI ICD वाला। तो आपको ये नहीं सोचना कि यार दस किलोमीटर जाना पड़ेगा पैसा जमा करने, तो एक काम करते हैं ना, घर में ही रखे रहते हैं, काम आएगा खर्च कर लेंगे। तो आप ये लगा एक किलोमीटर में ही तो जाना है, आसानी से जा सकते हैं, बस चले जाइए। तो इससे होगा क्या, हमारा जो Cash डिपॉजिट का क्रंच चल रहा है बैंकों में इस समय, वो भी इंप्रूव होगा। लिखा गया है इस मूव से RBI का जो ऑनगोइंग एफर्ट है कि जो डिपेंडेंसी है फिजिकल करेंसी पे उसको कम करने का और इनकरेज करने का जनता को कि वो डिजिटल पेमेंट मेथड्स के साथ और जुड़ सके। तो भाई जिसका UPI लिंक्ड अकाउंट नहीं वो भी सोचेगा हम भी upi लिंक करा लेते हैं, upi चलाते हैं, आसानी से पैसा निकल भी जाता है, पैसा जमा भी हो जाता है, पेमेंट भी हो जाती है। तो देखिए सारी चीज़ें upi से लिंक करने का अब ये जो इकोसिस्टम एक ऐसा बनाया जा रहा है वो कितना ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकता है। केवल उनके लिए बेनिफिशियल नहीं होगा, जैसे आपके पास अगर ब्लैक मनी है तो आप तो भाई जमा नहीं कर सकते, दिखाना पड़ेगा कि कहाँ से पैसा आया जो जमा किया गया है। बाकी जो साफ़ सुथरे लोग कमा रहे हैं, ज़्यादातर लोग जो ऐसे ही कमाते हैं तो उनके लिए बेटर है। और जैसा मैंने आपको बताया ब्रांच जो दूर हो सकती है, ATM तो आपको पास भी मिल जाएगा, तो आप बड़े आसानी से पैसा जमा भी कर पाएंगे। तो ये जो इस तरह का जो तरीका है, जो मॉडर्नाइज करने का तरीका है, डिजिटाइज करने का तरीका है, ये काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल हो रहा है upi की तरह ही। और एक वीडियो मैंने आपको पहले भी इस तरह का बना के बताया था जिसमें हमने चर्चा करी थी यूएलआई की, जो RBI ने लॉन्च किया है कि जैसे upi है वैसे यूएलआई है कि कैसे एक ही प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराया जा रहा है जहां से आप बहुत आसानी से क्रेडिट ले सकते हैं, लोन ले सकते हैं। तो ये यूएलआई जो स्कीम है इसके बारे में भी अगर आपको पढ़ना है तो आपको मिल जाएगा वीडियो चैनल पे ही, पूरे डिटेल में समझा रखा है क्या है ये स्कीम, क्यों लॉन्च किया जा रहा है, सब कुछ। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। इस तरह की वीडियो चाहते हैं मिलती रहे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, सभी लोगों को बाय।